तो बางला देश के अंदर जो कुछ होरा है, हिंदों पर जो यातना ने ढाही जा रही है। आप देख रहे होंगे किस प्रकार के अत्याचार हो रहे हैं। मंदिर पोड़े जा रहे हैं। इन सब के मुवंद हैं बांगला देश की घ्टा पर। कोई बोलना नहीं चाहता, क्योंकि उन्हें भय है, अगर उन बोलेंगे, तो उनके गोल्ड वेंग के सकते वे दिखाई दिखाई देंगे, उनको फिलिस्तीन दिखाई देता है, लेकिन बांगलादेश नहीं दिखाई देता, हमें वरतमान की इन चुनोतियों को समस्ना कोई एक दूसे से लग नहीं कर सकता, और मैं तो आथ मुझे संतों का आवान करूंगा, इस समय है, उनको स्वयम आजया करके, पुरे समाज को इवजुट करने के साभान के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, याद करिए, अगर हमने तनिक भी भूल की, इस समाज फिर से हैं, अगर वे सफन हुई, तो बांगलादेश के अंदर जो कुछ हो रहा है, हिंदों पर जो यातना है ढाई जा रही है, आप देख रहे हों कि किस प्रकार के इत्याचार हो रहे हैं, मंदिर तोड़े जा रहे हैं, हमारा मड, हमारा मंदिर, हमारी उपासना विदी, हमारा स बास्त रहमारे दर्शन हमारी शादनापति तबी संक्षित उप आएगी तब इंदेश स्विरख्षित हुपनितु होverständ व्हाटिए धृट शुरख्षित करना होगा इदित हुए पड़ेगा, एक एक पपने साथ जोड़ना पड़ेगा, भेख भाव के लिए कोई जगे नहीं होनी चाहिए, विभाजनकारी उन ताक्तों को बेनकाब करना होगा, जो के वाल अपना उल्लू सीधा करने के लिए समाज को बांटना चाहती है, तमाम वादों के अधर पर पांटना चाहती है, उनके लिए रास्ट की कीमत पर राजनीती उनके लिए अभिष्ट हो गई, लेकिन हमारे लिए रास्ट सरोपर्थम है, रास्ट की कीमत पर कोई रासनीती नहीं हो सके, हमें चुनना होगा, पहले रास्ट को चुनेंगे, उसके कि ले किसी भी प्रकार के बलतान देने के लिए तयार होंगे लेकिन उसकी कीमत पर कोई राज़िती स्वीकारिद नहीं है लेकिन आज जिस प्रकार के दिरिस से दिखाई दे रहे हैं जिस प्रकार की बाते हो रहे हैं जिस प्रकार की चीजें चल रही हैं आपने देखा होगा इन सब के मुबंद है पाल्लादेश की घटा पर कोई बोलना नहीं चाहता क्योंकि उन्हें भै है अगर उन बोलेंगे तो उनके गोट बैंग के सकते वे दिखाई देंगे उनके पैरों के नीचे की जमीन जिस पर वे लोग खड़े हैं वे अंगारे उनको ही जलाते वे दिखाई दे रहे हुझे और इसलिए वे बोल है बोल नहीं सकते जो लोग दुनिया के अंदर अन्य मुत्तों पर बोखते हैं मुखर ओकर के बोखते हैं उनको फिलिस्तीन दिखाई देता है लेकिन बांगलादेश नहीं दिखाई देता है उनको दुनिया के अंदर अन्य चेकर दिखाई देती है लेकिन बांगलादेश नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि हम मंदिर तोड़ी जा रहे हैं और हिंदु मारा जा रहा है संतों प्रत्याचार बुड़ा है और इसलिए हम सब को वर्तमान की इन चुनोतियों को देखना पड़ेगा याद करना 1947 के पहले बांगलादेश भी भारत का हिस्सा था हमें यह नहीं भूलना चाहिए तक 1971 में बांगलादेश को बचाने में हमारी सेनिकों ने भी बर्दान दिया था हजारों सेनिकों ने बर्दान दिया था पाकिस्तान को मुखी खानी पड़ी थी पाकिस्तान के 95.000 से दिख सेनिकों को भारत के बहतुर जवानों के सामने समर्पन करना पड़ा था और विश्व के इत्यास में बिस्वा के इत्यास में किसी भी सेना की सर्वाद सर्व से बड़ी विजय थी जो 1950 में भारत की सेना में करते लिखाया